फिर एक बार आप सबका स्वागत है और आज के इस video में हम बात करने वाले हैं file cleanup expert app के बारे में। File cleanup expert app क्या है, कैसे यूज करें, इस ऐप की मदद से आपके फ़ोन में जो भी ज़रूरत के फ़ोटो और वीडियो नहीं है उन सबको डिलीट कर सकते हैं। इस तरह से आप अपने फ़ोन के स्टोरेज को बढ़ा सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इस एप्लीकेशन को किस तरह से यूज किया जाता है। सबसे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन प्रेस करके ऑल वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर ले, जिससे कि हमारे चैनल पर जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको इस एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से इंस्टॉल करना है, उसके बाद आपको इसे ओपन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर गेट स्टार्ट में आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको इस एप्लीकेशन में कुछ इस तरह का इंटरफेस नजर आएगा। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं फोटो ऑप्टिमाइजेशन, यहाँ पर किसी भी फ़ोटो को कंप्रेस कर सकते हैं, रिसाइज कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद ये आपके फ़ोन को स्कैन करेगा और जो भी इमेज होगा आपके फ़ोन में उन सबको स्कैन करके आप यहाँ पर उसे कंप्रेस कर सकते हैं, रिसाइज कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको कुछ देर वेट करना होगा। उसके बाद यहाँ पर आप जिस भी फ़ोटो को कंप्रेस करना चाहते हैं तो आपको उसे यहाँ पर सिलेक्ट करना है और यहाँ पर नेक्स्ट में आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको कंप्रेस मोड है, ऑटो का ऑप्शन आपको मिलेगा। यहाँ पर अलाउ चेंज क्वालिटी और यहाँ पर है अलाउ चेंज रिसोल्यूशन और यहाँ पर आपको हाइट वेट सब सिलेक्ट करना है और इस तरह से आप इसे यहाँ पर कंप्रेस कर सकते हैं, रिसाइज कर सकते हैं। अभी हम इसे बैक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको वीडियो ऑप्टिमाइजेशन मिलेगा, इसी तरह से आपको सेम इसको भी करना है। उसके बाद यहाँ पर ऐप क्लीनर आपको मिलेगा, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर से जो भी ऐप है, जैसे यहाँ पर आपको एरो में क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर ये ऐप को स्कैन करेगा, यहाँ पर आपको कुछ देर के लिए वेट करना है। उसके बाद यहाँ पर जो भी फ़ोटो, वीडियो, ऑडियो, इन सबको आप यहाँ पर इस तरह से सिलेक्ट करके आप इसे क्लीन कर सकते हैं। तो अभी हम इसे बैक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर हिडन इमेज को आप यहाँ से फाइंड कर सकते हैं, उसे कंप्रेस कर सकते हैं और क्लीन कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको एरो में क्लिक करना है और यहाँ पर फिर से ये स्कैन करेगा और जिसे आप यहाँ पर डिलीट करना चाहते हैं, कंप्रेस करना चाहते हैं, उसे आपको इस तरह से सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको क्लीन अप में क्लिक करके आप उसे क्लीन कर सकते हैं। तो अभी हम इसे बैक कर देंगे। उसके बाद आपके फ़ोन में जो भी हिडन वीडियो है उन सबको आप यहाँ पर फाइंड कर सकते हैं और डिलीट करना चाहते हैं तो डिलीट कर सकते हैं। आपके फ़ोन में जो सिमिलर फ़ोटो है, एक तरह के जो भी फ़ोटो है उन सबको आप क्लीन अप कर सकते हैं। जो ब्लरी फ़ोटो है उन सबको आप क्लीन कर सकते हैं। और यहाँ पर बिग फाइल क्लीन अप है, यहाँ पर जो बड़ा फाइल है उन सबको भी आप क्लीन अप कर सकते हैं। और आपके फ़ोन में जो स्क्रीनशॉट है उन सबको भी क्लीन कर सकते हैं। और यहाँ पर नॉन फ़ोटो क्लीन अप का भी ऑप्शन आपको मिलेगा। तो इन सबको आप यहाँ पर से क्लीन कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको मिलेगा सेटिंग का ऑप्शन, यहाँ पर से आप इसे शेयर कर सकते हैं, इसका प्राइवेसी पॉलिसी देख सकते हैं, टर्म ऑफ सर्विस देख सकते हैं और इसे रेट करना चाहते हैं तो यहाँ पर रेटस का ऑप्शन आपको मिलेगा। और यहाँ पर आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर जो ऑप्टिमाइज आप कीजिएगा उसका हिस्ट्री आपको यहाँ पर नज़र आएगा। इस तरह से आप इस एप्लीकेशन को यूज कर सकते हैं। अगर आपको video पसंद आया हो तो video को लाइक करें और चैनल में अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय, thank you.